तो जय हिंद सेरो, नमस्कार भाई, क्या हाल है, कैसे हो सारे लोग। तो यार फर्स्ट पार्ट हमने कल कर लिया था, पहला मॉक हमारा कंप्लीट हो गया था जिसमें आपने अच्छा रिस्पांस दिया, ठीक है। आज बारी है दूसरे मॉक की, ठीक। और मैंने क्या कमिटमेंट किया था कि 25 दिन आपको 25 मॉक कराऊंगा और पूरा पेपर भी आउट कराऊंगा, ठीक है। तो यार मेरा नाम है आदित्य और स्वागत करता हूं मैं आपका इस चैनल a2zstudy पे। तो भाई देखो, सीधी सी बात है यार, अगर पेपर आपको क्लियर करना है तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी, आपको झूठी मेहनत करने से कोई फ़ायदा नहीं। तो आपको करना क्या है, कॉपी पेन लेकर बैठना है, क्वेश्चन सॉल्व करना है और नोट करना है कौन-कौन से सही हुए। फिर लास्ट में आपको स्कोर ज़रूर कमेंट करना है वीडियो, तो कमेंट में आप अपना स्कोर ज़रूर लिखना और ये बताना कि वीडियो कैसा लगा और किस टॉपिक पे कितने ज़्यादा क्वेश्चन कराए जाए, उसका भी मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, ठीक। चलो देखते हैं अपने क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन हमारा कहता है कि integration e to the power log sine x. तो देखो भाई, लॉग की प्रॉपर्टी आपको आना एकदम पर्टिकुलर ज़रूरी है। तो लॉग की प्रॉपर्टी क्या कहती है, अगर ई की पावर लॉग समथिंग, समथिंग यानी कुछ, अगर ई की पावर लॉग समथिंग है तो लॉग और ई पूरा हटके केवल समथिंग बचता है। यानी कि ई की पावर लॉग साइन एक्स दिया है तो ई की पावर लॉग हट जाएगा और केवल क्या बचेगा, साइन एक्स, ठीक। अब साइन एक्स का समाकलन आपको आता ही है, साइन एक्स का समाकलन क्या होता है, minus cos x plus c, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक भाई। पहला क्वेश्चन समझ में आया, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है हमारा, what is the equation of the straight line which passes through the point three comma four and sum of whose x and y intercept is चौदह। मतलब कि, कि वो कौन सी इक्वेशन होगी जिससे x and y का इंटरसेप्ट चौदह है और वो थ्री कॉमा फोर से जाते हैं। तो यार देखो, सीधी सी बात है, आप एक चीज़ समझो कि अगर कोई पॉइंट किसी चीज़, किसी भी एक इक्वेशन को इंटरसेप्ट कर रहा है तो इसका मतलब ये भी है कि दूसरी इक्वेशन को वही पॉइंट सेटिस्फाइड करेगा, ठीक। तो आपको क्या करना है, आप इसका कंसेप्ट लगाओगे तो बहुत लंबा जाएगा। इसका शॉर्टकट ये कहता है कि जो पॉइंट दिया है उनको ऑप्शन में रखो और जो ऑप्शन को संतुष्ट कर जाए, सेटिस्फाई कर जाए, वो आपका करेक्ट ऑप्शन होगा। तो पहले क्वेश्चन पहले ही ऑप्शन में रखते हैं, तो फोर इंटू एक्स की जगह रखेंगे three plus three into y की जगह रखेंगे फोर, तो कितना आएगा, यहाँ से आने वाला है फोर थ्री जा ट्वेल्व प्लस फोर थ्री जा ट्वेल्व यानी कि ट्वेंटी फोर, यानी कि चौबीस तो आ रहा है, ठीक भाई। अब आप लोग गलती क्या करते हो, पहला ऑप्शन टिक मार के चल देते हो। आगे आगे इसमें रख के देखो क्या बताता है। आगे वाले में जब रखेंगे, मान लो सी ऑप्शन में हमने रखा, तो है हमारा फोर इंटू एक्स की जगह कितना है थ्री, ठीक, माइनस थ्री इंटू फोर, तो कितना हो जाएगा फोर्टीन माइनस फोर्टीन बराबर जीरो। अब ये देखो दो ऑप्शन कट गए ना, तो यानी कि C is the right answer, ठीक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन कहता है कि ये हमारा बाइनोमियल का question eight C zero minus eight C one plus eight C two minus eight C three. तो इसमें हमारा कंसेप्ट क्या कहता है, डायरेक्ट प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चन है। एन सी जीरो, ठीक, minus N C one plus N C two dot dot dot, यानी कि प्लस माइनस प्लस माइनस, जब भी ये सीक्वेंस बनता है तो उसका डायरेक्ट आंसर हो जाता है कितना, जीरो। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक भाई, यार एक छोटी सी बात आपसे बोलना चाहता हूँ कि यार कमेंट ज़रूर कर दिया करो भाई वीडियो में, यार थोड़ा सा अच्छा लगता है, हमें मोटिवेशन मिलता है। और चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक नहीं करते और लास्ट इतना अच्छा मैंने मॉक कराया और उसमें सिर्फ बीस या तीस लाइक हैं, तो भाई ऐसे करते हो तो हमें भी डिसअपॉइंटमेंट तो फील ही होता है ना। तो क्या करते हो यार, मेहनत करते हैं भाई, आप ही के लिए मेहनत करते हैं। और आप अगर हम पे भरोसा करते हो तो मैंने आपको बताया ना, डायरेक्ट क्वेश्चन फंसेंगे भाई, याद रखना, स्क्रीनशॉट भी छपवा दूंगा अगर आपने रिव्यू दिया पेपर का तो। ठीक, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है if A and B, alpha and beta are the root of equation x square minus two x plus four, then what is the value of alpha cube plus beta cube. तो भाई आपको alpha cube plus beta cube की वैल्यू फॉर्मूला इसका पता होना चाहिए। तो alpha cube plus beta cube का क्या फॉर्मूला होता है, अल्फ़ा प्लस बीटा का whole cube minus three alpha beta into alpha plus beta. ठीक, तो अब इसमें रखते हैं हम अल्फ़ा प्लस बीटा, हमारा इस इक्वेशन से अल्फ़ा प्लस बीटा कितना निकलेगा, माइनस बी बाई ए होता है तो माइनस टू बाई वन यानी कि टू, ये हो गया अल्फ़ा प्लस बीटा। ठीक, और अल्फ़ा इंटू बीटा कितना होता है, सी बाई ए, तो फोर बाई वन यानी कि फोर। तो ये है अल्फ़ा इंटू बीटा और ये है अल्फ़ा प्लस बीटा। तो अल्फ़ा प्लस बीटा का होल क्यूब यानी कि टू की पावर थ्री यानी कि एट। ठीक, एट लिख लो, plus sorry minus three, three लगा लो, into alpha beta, alpha beta कितना है फोर, फोर लिख लो। ठीक, फोर लिख लिया और ब्रैकेट में अल्फ़ा प्लस बीटा यानी कि टू। ठीक, अब देखो फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर आया, ट्वेंटी फोर में जब एट जाएंगे तो कितना आंसर आएगा, माइनस का सिक्सटीन। ठीक भाई, करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसके पहले वाला जो मॉक था उसमें मैंने आपको क्वेश्चन सेम टू सेम कराया था कि अगर भाई इसकी आप क्या करते हो, फैक्टर करते हो तो वन इंटू फाइव होगा। ठीक, अगर पॉजिटिव दिया है बीच में साइन तो आंसर बड़ा वाला होगा, अगर निगेटिव दिया है तो आंसर छोटा वाला हुआ, और अगर इन मल्टीप्लाई दिया है तो जो रूट के अंदर लिखा है वही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक भाई ने कल कमेंट किया था कि बहुत इजी करा रहे हो भाई, पेपर में यही आता है। ये आपको पता है एनडीए के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के कलेक्शन बेस्ड मैंने क्वेश्चन बनाए हैं, समझ रहे हो।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, y बराबर log x की पावर x, तो इसका अवकलन क्या होगा। तो जब ऐसी कंडीशन आती है तो आपको दोनों तरफ log लेना पड़ता है। तो log लेंगे जब, तो log ऑफ y बराबर, जब log लेते हैं तो पावर आ जाती है नीचे, तो क्या हो जाएगा x log log x, ठीक, x log log x, ठीक भाई। अब देखो log y का क्या होता है, वन बाई वाई, अवकलन कर रहे हैं भाई, ठीक, log y का वन बाई वाई और y का y डैश हो जाएगा, ठीक। इधर इधर हम क्या करेंगे, इधर प्रथम इंटू द्वितीय से जब करेंगे तो प्रथम इंटू द्वितीय का अवकलन, log log x का अवकलन कितना होगा, वन बाई लॉग x होगा, ठीक भाई, प्लस द्वितीय कितना है log log x और प्रथम कितना है x, x कितना हो जाएगा वन, ठीक। तो यहाँ से हमें क्या मिलता है x by log x plus log log x, तो इसको मैं इधर लिख लेता हूँ x by log x plus log log x. अब ऑप्शन देखते हैं, तो ऑप्शन में हमें क्या दिख रहा है और बाहर क्या था, इक्वल में क्या था, वन बाई वाई और वाई डैश, ठीक, वाई डैश। अब y को इधर ट्रांसफ़र कर लेते हैं, तो y कितना था हमारा log log x, तो log log x यानी पहला तो ख़त्म हो गया, ऐसे ही नन ऑफ these होगा नहीं, log log x और ब्रैकेट में क्या बचेगा, जब यहाँ से हम log कॉमन लेंगे तो कितना हो जाएगा log log x plus one by log x, यानी कि हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन कहता है, फिर ये अवकलन का क्वेश्चन है, y बराबर e to the power root of cot x। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन है जो रूट में दिया हो उसको आप t मान लो, तो रूट ऑफ कॉट एक्स बराबर t मान लिया है, बेसिक कॉन्सेप्ट है भाई क्लास ट्वेल्थ वाला, ठीक। तो e की, अब देखो e की पावर t बचा, e की पावर t का अवकलन क्या होता है, e की पावर t ही होता है, और जो t होता है उसका दोबारा अवकलन करेंगे तो रूट कॉस एक्स का one upon two root cos x, sorry cot x, और कॉट एक्स का दोबारा माइनस कॉसेक एक्स, ठीक। अब देखो e की पावर t क्या है हमारा, e की power root cos x minus cosec square x. तो देखो e की पावर कॉट एक्स यहाँ पे दिया है, माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स दिया है, नीचे टू रूट कॉस एक्स दिया है, कॉट एक्स दिया है, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा हमारा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन कहता है कि B square A square C square, क्या बोला, B square A square C square A P में है, तो A plus B, B plus C, C plus A किस में होंगे। तो B square C square A square जब ए पी में है तो आप कोई ऐसे तीन टर्म मानो जो ए पी में हो।
तो हमने माना कि तीन टर्म है, बी स्क्वायर है, मान लो ए को माना वन, वन का square one, B square B को माना टू, टू का स्क्वायर फोर, सी को माना थ्री, थ्री का स्क्वायर नाइन। ठीक भाई, अब देखो पहला क्या बोलता है, ए प्लस बी, तो ए प्लस बी, ए हमारा कितना है वन, प्लस बी कितना है हमारा फोर था, बी स्क्वायर फोर था तो बी कितना हुआ टू, यानी कि पहला टर्म हमारा यहाँ से आया थ्री, ठीक, कॉमा बी प्लस सी कितना होगा, बी हमारा टू है, ठीक, और सी कितना है थ्री है, टू थ्री फाइव होगा, ठीक। सी प्लस ए कितना होगा, सी हमारा है थ्री और ए हमारा फोर, थ्री फाइव फोर, ठीक। तो जब मैं इसको करता हूँ और ए हमारा जो था बीच में था, यानी यहाँ पे थ्री फोर फाइव, ये भी सीक्वेंस बन गया जो कि है ए पी में, ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक। चलो नेक्स्ट अगला क्वेश्चन कहता है the sum of n term of an A P is given S N बराबर three n square plus four n. तो बहुत अच्छा शॉर्टकट इसका बताने जा रहा हूँ यार, देखो क्या लिखा है, three n square plus four n, और क्या मांगा है आर्थ टर्म। तो आपको क्या करना है, टू का इधर मल्टीप्लाई करना है, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स, ठीक। और एक सेकेंड इसको मैं थोड़ा सा इरेज कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे, ठीक। तो क्या बोला मैंने, टू को थ्री से मल्टीप्लाई, जो भी यहाँ पे संख्या एक प्रकार से जब अवकलन करते हो आप तो क्या करते हो, टू को आगे लाते हो ना, तो टू टू थ्री जा यहाँ से कितना हो जाएगा सिक्स, और आर्थ टर्म पूछा है तो आर लगा दिया, और जो फोर होता है इसको आप पहले वाले से निगेटिव कर दो, माइनस कर दो, तो फोर माइनस थ्री कितना हो जाएगा one, six R plus one, ठीक। समझ में आया? नहीं समझ में आया? चलो अच्छा एक स्लाइड लेकर और बता देता हूँ। मान लो कि हमें दिया six x square plus two n दिया, ठीक, तो इसका कितना आएगा आर्थ टर्म, तो टू क्या इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा ट्वेल्थ are, ठीक, और टू को जब सिक्स से माइनस करेंगे तो माइनस फोर, ये हमारा हो जाएगा आर्थ टर्म। और मान लो पूछता आर्थ की जगह सिक्स टर्म, तो आर की जगह सिक्स रखते और उसका आंसर निकाल देते, ठीक है भाई। चलो नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कहता है tan theta plus sec theta बराबर फोर, तो साइन थीटा की वैल्यू क्या होगी। तो यार देखो, अगर आप बोलते हो कि भाई आपको फार्मूले में दिक्कत हो रही है, तो मेरे पास एक फार्मूले की पूरी पूरी पीडीएफ पड़ी हुई जिसके मैंने खुद अपने हाथों से लिखा है फार्मूला, आपको प्रोवाइड करूंगा। अगर आप लोग बोलते हो, आपका कमेंट आता है तो मैं बिल्कुल उस पर वीडियो भी बना दूंगा कि कैसे ले सकते हैं आप पीडीएफ, फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगी भाई, कोई पैसा नहीं रहेगा, ठीक। तो साइन थीटा बराबर क्या होता है formula, m square minus one upon m square plus one. तो एम कितना है हमारा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन में माइनस वन गया फिफ्टीन, फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन में प्लस वन हुआ सिक्सटी, सेवनटीन, सी ऑप्शन हमारा उछल कूद के आ गया, ठीक। चलो नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन कहता है टेन ए बराबर one by two, tan B बराबर वन बाई थ्री, तो ए प्लस बी की वैल्यू क्या होगी। तो देखो यार, इसका एक तो मैं आपको शॉर्टकट बता देता हूँ कि जहाँ भी आपको टेन टर्म दिया हो और वन बाई टू दिया हो और वन बाई थ्री दिया हो तो उसका जो इधर टर्म बनता है वो पाई बाई फोर ही बनता है। अब बोलोगे सर आप कैसे, मान लो आपको देता टेन ए बराबर एक्स बाई टू और इधर पाई बाई फोर देता तो उसका आप आंसर ए लगा देते एक, तो उस हिसाब से ठीक। बाकी अगर आप करना चाहो तो यार इसको कैसे कर सकते हो, देखो इसको आप क्या करना, tan A plus tan B का फार्मूला तो आपको पता ही है, tan A plus tan B का फार्मूला रखोगे जब तो कितना होता है टेन, एक मिनट बता ही देता हूँ, tan A plus tan B यानी one by two plus one by three upon one minus tan into tan B, one by two into one by three. और उधर बाहर क्या चलता है तो देखो इधर से कितना आ जाएगा, थ्री टू या सिक्स, ठीक, ऊपर कितना आ जाएगा फाइव, टू थ्री या सिक्स, थ्री आ गया, थ्री टू या फाइव, ठीक, इधर कितना आ जाएगा वन बाई सिक्स हो जाएगा, ये वन बाई सिक्स उधर गया फाइव बाई सिक्स। अब देखो ये कैंसिल हो गया ना, वन आया, और वन कितने डिग्री होती है टेन पाई बाई फोर। यही मैं आपको समझाना चाह रहा था भाई, ठीक, प्रूफ भी कर दिया। चलो नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है, आपको एक मिनट में आपको इसको जूम करके दिखाता हूँ थोड़ा, तो ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। हाँ जी, तो कहता है d two y by d x two plus d y by d x का whole cube plus six y, इसकी आपको बताना है क्या घात बताना है। तो आपको घात का क्या करना होता है, जिसका सबसे ज़्यादा बार अवकलन होता है उसकी आपको कोटि और घात निकालनी होती है। तो सबसे ज़्यादा बार अवकलन किसका दिया है, d two y upon d x two का, तो इसकी कोटि और घात कितनी है, एक एक है, घात पूछा है तो एक लगा देंगे, आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है e to the power tan inverse x upon one plus x square. तो आपको क्या करना है, यहाँ पे टेन इनवर्स एक्स को आप टी मान लो। जब आप टेन इनवर्स एक्स को टी मानोगे तो one by one plus x square यहाँ से डी टी में ख़त्म हो जाएगा, यानी कि टोटल बनेगा ई की पावर टी डी टी। अब आप बोलोगे सर आप इतना जल्दी जल्दी क्यों बता रहे हो, क्योंकि भाई मॉक है, ये आपको लगाना होता है। अगर आप बोलोगे तो मैं इसकी पीडीएफ पहले डलवा दूंगा, उसके बाद आपको सॉल्यूशन करा दूंगा, जैसा आप बताओगे। ई की पावर टी का क्या होता है, तो ई की पावर टी का ई की पावर टी प्लस सी, ठीक, ई की power t plus c, t की वैल्यू कितनी है टेन इनवर्स एक्स, यानी ई की power tan inverse x plus c, C option हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है ए दिया है आपको, ए बराबर आई आई जीरो जीरो वन और ए स्क्वायर निकालना है आपको, यानी कि आई जीरो जीरो आई, ठीक, आई बना देता हूँ। अब इसका स्क्वायर करना है, यानी कि एक बार मल्टीप्लाई करना है, तो आई अबे लग जाबे, जीरो जीरो आई। यार देखो मैं स्टाइलस यार ख़रीद लूँगा, बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है भाई आपको समझाने में, रियली सॉरी भाई, थोड़ा सा प्रॉब्लम है, मैनेज कर सकते हो ना भाई, स्टाइलस मैं ख़रीद लूँगा, ऑर्डर किया है। तो देखो पहली पंक्ति पहला स्तंभ, आई इंटू आई कितना हो गया, आई स्क्वायर, ठीक। देखो यार कितना साला दिक्कत करता है, I square, zero into zero zero, पहला हो गया, पहली पंक्ति दूसरा स्तंभ, आई इंटू जीरो जीरो, ठीक, और जीरो इंटू आई ये भी जीरो हो जाएगा, ठीक, और इधर जब करोगे तो ये आएगा जीरो और इधर आएगा आई स्क्वायर। आई स्क्वायर की वैल्यू कितनी होती है, माइनस वन होती है। तो यहाँ से हमें मिलता क्या है, minus one zero zero minus one, जो कि हमारा आंसर है। देखते हैं अगर इसमें तो minus one zero zero minus one, B option correct हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा वेक्टर से है और वेक्टर की इसने पूछा है कि वेक्टर दिया है इधर और इधर मैग्नीट्यूड निकालना है, तो आई का मैग्नीट्यूड कितना होगा भाई। आई देखो यूनिट है ना, तो अकेला यानी कि थ्री, ठीक, यानी पहला तो गया थ्री से, तो ये ऑप्शन तो कट गया, पहला गया थ्री से ये बचा, पहला गया थ्री से ये फोर, ये कट गया, ठीक, तो बी ऑप्शन ऐसे ही आ गया, ठीक। बाकी अगर आप निकालना चाहो तो आई और जे का कितना हो जाएगा, जब इसका मैग्नीट्यूड निकालोगे तो root one root two, root one plus root one तो कितना हो जाएगा रूट टू, यानी कि बी गया फोर से, ठीक, ये देखो, और सी कितना है थ्री प्लस फोर, तो इसका क्या थ्री थ्री जाए, थ्री का स्क्वायर नाइन और फोर का स्क्वायर सोलह, सोलह नौ पच्चीस यानी पाँच, तो सी का वन हो जाएगा, ठीक, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि ए पॉइंट दिया है के कॉमा टू माइनस टू के और बी पॉइंट दिया है वन माइनस के टू के और सी पॉइंट दिया है इतना, तीनों कोलिनियर हैं। तो ये मैं आपको होमवर्क के लिए देता हूँ, आपको क्या करना है इसमें बता देता हूँ। कोलिनियर दिए हैं ना, संरेख दिए हैं, संरेख का मतलब त्रिभुज का क्षेत्रफल एरिया बराबर जीरो कर देना आप, ठीक, और उसके बाद के की वैल्यू निकालना, आंसर कमेंट बॉक्स में करना ज़रूर करना भाई, कसम है आपको आपके पेपर के, ठीक, अब तो आप ज़रूर करोगे। चलो नेक्स्ट अगला लास्ट क्वेश्चन है हमारा। लास्ट क्वेश्चन क्या कहता है, क्यूब रूट ऑफ यूनिटी। अब देखो इसका भी मैं आपको एक शॉर्टकट बताऊंगा जो कि 99% लग जाता है जब ना आए क्वेश्चन तब। तो जब आप क्या करते हो, जब देखो मैट्रिसेस दिया है, सॉरी डिटर्मिनेंट दिया है, तो डिटर्मिनेंट में क्या होता है, आप पहले इनको सिंप्लीफाई करते हो। तो अगर आप इसको ऐसे जोड़ते हो तो one plus omega one plus omega plus omega square, ठीक, one plus omega plus omega square बना, हाँ जी बना। तो one plus omega plus omega square कितना होता है, जीरो होता है। जब इसको बनाओगे तो फिर ये भी बनेगा, ये भी बनेगा, तो आंसर हमारा सी हो जाएगा, ठीक भाई। Next sorry last but not least, लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था, क्वेश्चन था इन्फिनिटी लगा था यहाँ पे जीरो की जगह पे, तो उसका आंसर आया था जीरो। और यहाँ पे क्या है, limit x tending to zero sine h x by x, जो कि हो जाएगा जीरो दिया है तो बताया था आपको वन आंसर होगा। ठीक भाई, लास्ट ही नहीं आ रहा यार, मुझे लगा लास्ट है। साइन 105 प्लस कॉस 105, इसको कैसे करेंगे, साइन 90, साइन 90 प्लस कितना जाएगा, ये 15 जाएगा ना, साइन 19 प्लस 50, ठीक इतना गया, प्लस कॉस 90 प्लस 15, ठीक। अब देखो साइन 90 प्लस थीटा, 90 और 270 बेवफा होते हैं, तुरंत चेंज हो जाते हैं। Sine 90 plus theta cos theta, cos 15 हो जाएगा, ठीक, plus cos 90 plus theta sine theta, जो कि हो जाएगा साइन 15, ठीक। Sine theta cos 90 plus theta, जब 90 जाता है प्लस में तो साइन पॉजिटिव होता है, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा माइनस साइन 15, और कॉस 15 साइन 15 की वैल्यू कट जाएगी, आंसर आ जाएगा हमारा डी जीरो। तो भाई आपको वीडियो कैसा लगा यार आप ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में। आपका एक एक कमेंट हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है, समझो भाई इस बात को। कमेंट करते हो यार मज़ा आता है, इससे पता चलता है आप वीडियो को लास्ट तक देख रहे हो या फिर सिर्फ मैं ही मेहनत कर रहा हूँ, आप झूठी मेहनत कर रहे हो। भाई देखो सिलेक्शन लेना है ना, अपने माँ बाप का नाम रोशन करना है ना, तो भाई आपको मेहनत तो करना पड़ेगा। मोटिवेशन चाहे जितना दे दूँ मैं, जब तक आपके अंदर इनर मोटिवेशन नहीं होगा तब तक आप पेपर नहीं निकाल पाओगे, और उसके लिए आपको जमकर मेहनत करनी पड़ेगी। तो भाई अगर आप मेरे पे भरोसा कर रहे हो ना, तो दिल से यार बता रहा हूँ आपका पेपर ज़रूर निकलवा दूंगा। तो भाई करना कुछ नहीं, बस भाई के लिए कमेंट कर दो कमेंट में, ठीक, बस इतना कर दो। तो वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट में बताना। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।